Hey everyone, welcome back on this YouTube channel Tarang Academy Elite. So आज इस वीडियो के अंदर मैं आपसे साथ डिस्कस करने वाली हूँ monckeberg's arteriosclerosis के बारे में, ठीक है। सो, ये वाला जो क्वेश्चन है ये काफ़ी बार पूछा जाता है फाइव मार्क्स में, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसको आराम से सुनना, ठीक है। सो now सबसे पहले बात आती है कि इसका नाम monckeberg क्यों है, ये हमारी बॉडी में कोई ऑर्गन तो है नहीं। सो बेसिकली सिंपल सी चीज़ है कि monckeberg जो है ये एक साइंटिस्ट का नाम है जिन्होंने इस arteriosclerosis को एक्सप्लेन किया था, ठीक है। चलो इसका अब मेन नाम क्या है जिससे आप इसको ध्यान रख सकते हो, इसमें लिखा है मीडियल कैल्सिफिक के स्क्लेरोसिस। अब आपको ये वाला वर्ड याद रखना है अगर आप इसको डिटेल में समझना चाहते हो। जब आपके पास ये क्वेश्चन आएगा आपके एग्जाम में तो सबसे पहली जैसे आपको ये दिखे ना monckeberg arteriosclerosis, पहली लाइन लिखना it is discovered, it is explained by, it is described by monckeberg, पहली लाइन हो गई। दूसरी बात, अगर तुम्हें ये ध्यान रहता है कि इसका दूसरा नाम क्या है तो एक और लाइन डाल देना, it is also known as the medial calcific sclerosis, ठीक है। नाउ अगर तुम्हें ये नाम याद रहा तो तुम इसके आगे सब कुछ अपने आप लिख दोगे। चलो लेट मी एक्सप्लेन you, इसको हम समझना स्टार्ट करते हैं। monckeberg arteriosclerosis is calcification, उसके नाम में ही है कैल्सिफिक, मतलब यहाँ पर कैल्सिफिकेशन हो रहा है, किसका हो रहा है, ऑफ the media, ये नाम भी यहाँ पर दिया हुआ है। So calcification of the media of large and medium sized muscular arteries. अब ऑफकोर्स arteriosclerosis है तो आर्टरीज के अंदर ही होगा, क्या होगा, कैल्सिफिकेशन। अब कैल्सिफिकेशन होगा तो ऑफकोर्स वो चीज़ हार्ड तो हो ही जाएगी, कैल्शियम तो हार्ड होता ही है, तो ये हो गया मीडियल कैल्सिफिक स्क्लेरोसिस। बेसिकली जो बेसिक चीज़ है वो I think आपको ये समझ में आ गई होगी। That is monckeberg arteriosclerosis is calcification of the media of the large and medium sized muscular arteries, especially of the extremities and the genital tract. In persons past the age of the 50. So 50 साल से ज़्यादा उम्र के लोगों के पैरों में और उनके जेनाइटल ट्रैक्ट में ये arteriosclerosis देखी जाती है। The condition occurs as an age related degenerative process. So ये एज के साथ होने वाला एक डीजेनरेटिव प्रोसेस है and therefore an example of dystrophic calcification. इसीलिए जब आपने पढ़ा होगा ना जनरल पैथोलॉजी में कैल्सिफिकेशन के बारे में, तो वहाँ पर आपने डिस्ट्रॉफिक कैल्सिफिकेशन में इसका एग्जाम्पल भी पढ़ा होगा। And has a little or no clinical significance. However, medial calcification also occur in some pathological states like pseudoxanthoma elasticum and in idiopathic arterial calcification of infancy. ठीक है, Now move to the next, what are the morphologic feature. अब देखो इसकी क्या इंपॉर्टेंस है, इस monckeberg's arteriosclerosis की ये इंपॉर्टेंस है कि आपके एग्जाम में पूछी जाएगी। क्यों? क्योंकि इसका नाम उस पैथोलॉजी से रिलेटेड नहीं है। अगर आपको इसका दूसरा नाम याद रहता है तो आप सब कुछ लिख जाओगे, बहुत सिंपल सी थी ना। चलो अब हम बात करेंगे मॉर्फोलॉजिक फीचर के बारे में। That medial calcification is often an incidental finding in x-ray of the affected site having muscular arteries. The deposition of calcium salts in the media produce pipe stem like rigid tubes without causing narrowing of the lumen. तो क्या होता है कि अगर बाई चांस मान लो कि पेशेंट के पैर में कुछ हड्डी वड्डी टूट गई उसकी, या उसका जेनिटल ट्रैक्ट में कुछ हो गया, तो हम वहाँ पर एक्सरे कराते हैं। अब एक्सरे कराया तो वहाँ पर हमें देखने को मिला कि अच्छा ये है, तो ये एक्सीडेंटल फाइंडिंग है, मिल गई, इंसिडेंट से मिल गई, ठीक है। चलो नेक्स्ट हम बात करेंगे माइक्रोस्कोपी में हमें क्या देखने को मिलेगा। So monckeberg arteriosclerosis is characterized by the deposition of the calcium salt. Basically याद रखना है कैल्शियम सॉल्ट्स के बारे में, in the media without associated inflammatory reaction, while the intima and adventitia are spared. Often coexistent changes of arteriosclerosis are present in altering the histologic appearance. तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बेसिकली ध्यान रखना है कि आपकी जो मीडिया है उसके अंदर कैल्शियम भर जाता है। तो आप इस डायग्राम के थ्रू भी देख सकते हो, ये देखो ये है मीडिया सबसे बीच वाली, इसमें आपको कैल्सिफिकेशन दिख रहा है। इंटिमा में कुछ नहीं है, इंटिमा अनइन्वॉल्व है। दिस इज द ल्यूमन, ये अंदर का ल्यूमन है और इससे बाहर वाली एडवेंशिया है। सो एडवेंशिया या इंटिमा में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, मेनली बस आपकी जो मीडिया है उसमें कैल्सिफिकेशन हो जाता है। Now the pathogenesis. So pathogenesis of the condition is not known, but it is considered as an age-related physiological changes due to prolonged effect of the vasoconstriction. बहुत टाइम तक vasoconstriction होने की वजह से पेशेंट में ये एज रिलेटेड फिजियोलॉजिकल चेंजेस आते हैं। सो आई होप कि आपको यहाँ पर एवरीथिंग क्लियर हो गया हो, ठीक है। अब नेक्स्ट जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे arteriosclerosis, which is very important. So this is a very short video and इसकी मैंने एक प्लेलिस्ट बना दी है arteriosclerosis के नाम से, जिससे कि आपको वहाँ पर सारी arteriosclerosis की वीडियोस मिल जाएंगी। Till then, do not forget to subscribe my YouTube channel and share this video with your friends, and thank you so much.